जय श्री राम। बहुत धन्यवाद, बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। 2023 फरवरी माह किस प्रकार व्यतीत होगा राशि मीन के लिए, मीन राशि के जो प्यारे जातक जातिका मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण अगर मैं कहूं तो, क्योंकि कालपुरुष के ट्वेल्थ हाउस बारहवें घर की राशि है। मुझे लगता है कि शायद मोक्ष प्रदान करने वाली अपने आप में ये राशि है, विदेश की राशि मानी जाती है। अगर मैं शायद बात करूं मीन राशि को लेकर के तो मैं एक बात कहूंगा, मीन राशि के जातक जातिका का अगर प्रोफेशनल लाइफ कोर्ट से रिलेटेड हो बहुत फायदेमंद होता है, टीचिंग से रिलेटेड हो बड़ा फायदा करता है, बहुत सारी चीजें हैं। खैर कोर्ट से रिलेटेड फील्ड आपके लिए फायदेमंद होता है, एजुकेशन से रिलेटेड फील्ड आपके लिए फायदेमंद होता है, बैंकिंग से रिलेटेड फील्ड आपके लिए जबरदस्त होता है, क्योंकि दसम भाव के भी स्वामी स्वयं बृहस्पति ही हैं, तो आपके लिए बैंकिंग से रिलेटेड जो फील्ड है वो फायदेमंद होता है। ये सब, और किसी एनजीओ को चलाना, किसी प्रवचन करना, कथा करना, ज्योतिषी बनना, ये सब जो प्रोफेशन है जिसमें किसी को हम ज्ञान दे सकते हैं, फिजिकल मेहनत से ज्यादा ब्रेन और बोलने का तरीका, ये मुझे लगता है कि मीन राशि के लिए एक बेहतरीन है। मीन राशि के लिए अगर मैं बात करता हूं, मैं एक बहुत निर्मल और बहुत निश्चल स्वभाव वाली राशि कहूंगा, धार्मिक प्रवृत्ति वाली राशि कहूंगा, अच्छे सोच विचार वाले लोग मैं मीन राशि को कह सकता हूं। लेकिन 2023 फरवरी किस प्रकार व्यतीत होगा, एक और जानकारी दे दूं। मैं डेली रात को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे, ये दो समय होता है जब मैं आपके साथ लाइव जुड़ता हूं, आपके लिए जुड़ता हूं। आप लाइव में जुड़ करके, कॉल करके अपने विषय में सारी जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर आगे पीछे आप जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरा समय लेकर के मुझसे निश्चित रूप से बात कर सकते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं फरवरी कैसे व्यतीत होगा। एक तो सबसे पहले आपकी राशि स्वामी स्वयं आपकी राशि में गोचर करने वाले हैं। सेकंड हाउस में एज यूजुअल राहु गोचर कर रहे हैं, थर्ड में मंगल गोचर कर रहे हैं, एट्थ में केतु, इलेवेंथ हाउस में सूर्य स्टार्टिंग में गोचर करेंगे, टेंथ हाउस में बुध का गोचर रहेगा और उसके साथ शनि और शुक्र मंथ के हाफ तक करीब शुक्र भी ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे, शनि तो है ही ट्वेल्थ हाउस में। क्या परिस्थिति आपके लिए रहने वाली दिखती है, जो कंडीशन आपके लिए दिख रही है 2023 फरवरी महीने में स्पेशली, वो कंडीशन 7 तारीख तक जो भी बिजनेस की रुकी हुई डील्स हैं वो आपकी होने वाली हैं। कुछ नए ऑफर्स आपके पास आने वाले हैं, कुछ नए ऑफर आपके पास आएंगे। बिजनेस की रुकी हुई जो डील है वह आपकी होगी।
मार्केटिंग का तरीका, चीजों को बेचने का एक अलग सा तरीका आपके अंदर होगा। बिजनेस के कुछ नए आइडिया होंगे। तो सात ही तारीख तक बिजनेस उस आयाम को छू लेगा जो शायद आप सोच नहीं सकते थे, जो आपके मन में विचार भी नहीं था। तो मेरे दृष्टि से अगर मैं प्रोफेशनल लाइफ को लेकर के बात करूंगा तो मैं सात तारीख तक के समय को बड़ा अनुकूल कहूंगा। बट एक बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो आपके लिए अब शुरू हुआ है, पैसे को रोकना सीखिए। धन आएगा बाद में, लेकिन जाएगा बड़ी स्पीड से पहले कि लाभेश जो शनि है वो ट्वेल्थ हाउस में जाकर के गोचर कर रहे हैं। एक प्रॉब्लम जरूर सॉल्व होने वाली है। जिन जातक जातिकाओं को नींद इत्यादि आने में दिक्कत होती थी, अब आपको प्रॉपर नींद आए, इस प्रकार का संकेत आपकी राशि में दिख रहा है। बट अपने बातों पर प्लीज, शब्दों पर बहुत ध्यान रखिए। इस टाइम पर आपके बोलने के कारण, आपके शब्दों के कारण बने हुए रिश्ते खराब हों, लड़ाई झगड़ा इत्यादि हो, इस प्रकार का संकेत नजर आता है। विदेश यात्रा का बड़ा सुंदर संयोग बन रहा है इस महीने में जाकर के। 27 तारीख से लेकर के जो 27 28 से लास्ट का ही 2-3 दिन है, लेकिन इस बीच में विदेश यात्रा के लिए किया गया प्रयास निश्चित रूप से आपको अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा, आपको अच्छी सफलता प्रदान करने वाला होगा। बृहस्पति के आपकी राशि में गोचर करने से मान सम्मान यश प्रतिष्ठा आपको निश्चित रूप से प्राप्त होगी। नौकरी में प्रमोशन का योग और नौकरी में परिवर्तन का दोनों योग बन रहा है। नौकरी में प्रमोशन और परिवर्तन का योग बन रहा है, बट कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र से आपको बहुत बचने की आवश्यकता होगी। कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र बने और उस षड्यंत्र के कारण आपको अपनी नौकरी तक छोड़ना पड़े, इस प्रकार का संकेत आपकी राशि में पूरी तरह से नजर आता है। तो यहां पर आपको सावधानी की बहुत आवश्यकता है, ऐसा आपकी राशि दिखा रही है, ऐसी परिस्थितियां आपकी राशि के अंतर्गत दिख रही है। खैर, उसके साथ अगर हम बात करें यहां पर, एक तो स्वास्थ्य को लेकर के अगर हम मोटे-मोटे तौर पर बात करेंगे, स्वास्थ्य को लेकर के परिस्थिति अच्छी है, एजुकेशन को लेकर के अच्छा रिजल्ट आएगा। सात तारीख तक प्रोफेशनल लाइफ को लेकर के अच्छा रिजल्ट है, भाग दौड़ थोड़ा ज्यादा रहेगा, इस प्रकार का संकेत है। हम लोग फिर नए rashiphal को लेकर के आएंगे, कुछ नए विषय को लेकर के आएंगे। रात नौ बजे, दोपहर को बारह बजे आप मेरे साथ जुड़ करके सारी जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त कर सकते हैं। आगे पीछे बात करना है, समय लेकर के बात कर सकते हैं। इस कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देते हैं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।